Hello friends, welcome to my channel Cooking Lens.
तो आज हम बनाएंगे सबकी फेवरेट मिठाई Gulab jamun. वैसे तो Gulab jamun सूजी के, ब्रेड के और भी बहुत तरीक़ों से बनाए जाते हैं, लेकिन हम बनाएंगे ट्रेडिशनल तरीके से Mawa/Gulab jamun, जिसको खोआ भी बोलते हैं। तो चलिए मेरे साथ जल्दी से बनाते हैं Mawa/Gulab jamun. तो उसके लिए हम सबसे पहले Sugar syrup रेडी करेंगे। तो मैंने इधर 3 कप Sugar डाल दी है और साथ में ही 1.25 कप पानी डाल दिया है इसमें। और इसकी हम एक तार की चाशनी बनाने वाले हैं। इसको मिक्स कर देते हैं और साथ में ही डाल देंगे 1 चम्मच Lemon juice. ये जो Lemon juice रहता है ये Sugar को चाशनी में जमने से रोकता है। मिक्स कर देंगे और इसको स्लो फ्लेम पे पकने देंगे। और Gulab jamun बनाने के लिए हम लेंगे 250 ग्राम मावा और इसमें डाल देंगे 100 ग्राम Paneer. Paneer डालने से ये बहुत ही सॉफ्ट और दानेदार बनते हैं। दोनों को मिक्स कर देंगे और साथ में ही डाल देंगे बाइंडिंग के लिए 5 टेबलस्पून Maida और इसको अच्छी तरह से आटे के जैसे गूंद के एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। तो एकदम मुलायम डो तैयार है हमारा। इसमें हमें बिल्कुल भी पानी या फिर दूध डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो इधर चाशनी चेक कर लेते हैं। उसके लिए हम थोड़ा सा सिरप लेंगे, उसको हाथ पे लगा के ऐसे देखेंगे। तो देखिए एक तार की चाशनी हमारी तैयार है। और फ्लेवर के लिए डाल देंगे इसमें 1/4 टीस्पून Rose essence. आप इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हो। मिक्स कर देंगे और गैस को बंद कर देते हैं। अभी Gulab jamun तलने के लिए मैंने इधर Oil गर्म का होने के लिए रख दिया है। आप घी भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए अभी Gulab jamun बना लेते हैं। थोड़ा सा डो लेंगे हाथ में और इसको धीरे धीरे घुमाते हुए एकदम क्रैक फ्री बॉल बनाएंगे। तो देखिए कोई भी क्रैक नहीं है इस पे। ऐसे ही एक एक करके बॉल बनाते जाएंगे। इधर सारे बॉल्स मैंने बना लिए हैं। इधर थोड़े ओवल शेप के भी बनाए हैं क्योंकि बच्चों को ये शेप के ज़्यादा पसंद आते हैं। चलिए तेल चेक कर लेते हैं। तो थोड़ा सा डो लेंगे और इसमें डाल के देखेंगे। तो देखिए ये एकदम से ऊपर आ गया है। तो हमारा तेल रेडी है Gulab jamun तलने के लिए।
उसके लिए तेल का टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो इसलिए हम इसको लो से मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। फ्लेम ज़्यादा हाई नहीं करेंगे क्योंकि वो फिर ऊपर से सड़ जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। एक एक करके बॉल्स इसमें डालते जाएंगे। तो आधे बॉल्स मैंने तेल में डाल दिए हैं और इसको हम किसी भी चीज़ से टच नहीं करेंगे, सिर्फ ऐसे बर्तन से हिलाते हुए या फिर तेल को ऐसे हिलाते हुए इनकी साइड चेंज करते जाएंगे, डायरेक्ट टच नहीं होने देंगे। इससे क्या होता है, Gulab jamun फटने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और इनको हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो देखिए Gulab jamun हमारे फ्राई हो चुके हैं, कितना अच्छा कलर भी आया है। अभी इनको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे और बाकी के बचे हुए बॉल्स भी हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। तो देखिए पूरे Gulab jamun मैंने फ्राई कर लिए हैं। अभी हम इनको चाशनी में डाल के ऐसे हिलाते हुए डिप होने देंगे। Gulab jamun का असली मज़ा लेना है तो उसके लिए डेढ़ से दो घंटा हमको वेट करनी पड़ेगी, तो इसको ऐसे ही ढककर छोड़ देंगे। दो घंटे हो चुके हैं, चलिए Gulab jamun चेक कर लेते हैं। तो देखिए चाशनी भी तकरीबन आधी रह गई है, इसका मतलब है Gulab jamun ने चाशनी अच्छी तरह से सोख ली है। चलिए अभी इनको सर्व कर लेते हैं। चलिए एक Gulab jamun मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर देना और साथ में ही दिए गए Bell Icon को प्रेस करना ताकि मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो देखिए कितने सॉफ्ट और दानेदार बने हैं, आप भी घर पे ज़रूर ट्राई करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।